हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है ELECTRONICS INDIA। मैं लोटन फिर लेके आया हूँ एक फ्लैटरॉन का एलजी का टीवी, 21 इंच का टीवी है। इस टीवी का प्रॉब्लम दिखाऊंगा, सॉल्यूशन करके भी बताऊंगा। तब तक हमारा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और मेरा चैनल पे जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेके आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, इसका फॉल्ट दिखा देता हूँ। फॉल्ट दिखाने से पता चल जाएगा इसका प्रॉब्लम क्या है। दोस्तों मैं टीवी को जब पावर देता हूँ, पावर देने के बाद पावर इंडिकेटर जल जाता है। जलने के बाद हमारा टीवी भी स्टार्टिंग हो जाता है। और स्टार्टिंग हो जाने के बाद दोस्तों हमारे पिक्चर जो फुल पिक्चर आना चाहिए, कैसे पिक्चर आ रहा है देखिए। जो नीचे वाला जो पिक्चर होता है वो वाला पिक्चर हमारा ऊपर ऊपर साइड पे चला गया है और हमारा पिक्चर शॉर्टेज हो गया है। इसका प्रॉब्लम के बारे में बताऊंगा, तब तक हमारा टीवी को ओपन करना पड़ेगा। ओपन करने के बाद आप लोगों को दिखाता हूँ इसका प्रॉब्लम है क्या। ठीक है दोस्तों, मैं पहले टीवी को ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैं टीवी को ओपन कर चुका हूँ। ये रहा हमारा 21 इंच का जो हमारा सीआरटी ट्यूब है, ये रहा योक कॉयल, ये रहा हमारा बेस बोर्ड। और आज का जो प्रॉब्लम आया है दोस्तों, ये हमारा मेन पीसीबी से ही प्रॉब्लम आया है। जो मेन पीसीबी पे हमारा वर्टिकल सेक्शन होता है, जो वर्टिकल सेक्शन होता है, वर्टिकल सेक्शन रिलेटेड ही प्रॉब्लम आया है। जो ऐसा भी हो सकता है हमारा मेन आईसी भी ख़राब हो सकता है, मेन आईसी से जो फ्लिप आता है वो ख़राब हो सकता है, या हमारा जो वर्टिकल आईसी है वर्टिकल आईसी भी ख़राब हो सकता है। और जो वर्टिकल आईसी को पावर देता है, जो प्लस फोर्टीन माइनस फोर्टीन जो होता है वो वाला जो सप्लाई होता है वो भी ख़राब हो सकता है। इसीलिए एक एक चीज़ को चेक कर लेंगे। एक एक चीज़ को चेक करने के बाद हम लोग चेक सिस्टम बोर्ड देखेंगे कहाँ से प्रॉब्लम आ रहा है। इसीलिए क्या करना है, हम पहले इसका जो वर्टिकल का जो वोल्टेज होता है वो वोल्टेज को अच्छी तरह से चेक कर लेंगे। और उसके बाद देखेंगे हमारा जो मेन आईसी से जो फ्लिप आता है वो फ्लिप काम कर रहा है कि नहीं। और हमारा जो इंटरनली जो हमारा सिस्टम है वर्टिकल आईसी का, वो वाला जो फ्लिप देता है वो फ्लिप को कंट्रोल करने के लिए सिस्टम जो होता है वो हमारा सही है कि नहीं चेक करेंगे। उसके बाद हम लोग सॉल्यूशन पे आएंगे। ठीक है, मैं क्या करूँगा, पहले टीवी को पावर देता पावर दे देता हूँ। और पावर देने के बाद पावर देने के बाद हम लोग टीवी को एक एक चीज़ को चेक कर लेंगे, तो पता चल जाएगा हमारा प्रॉब्लम है क्या। पहले तो चेक करेंगे ये वाला जो हमारा वर्टिकल सप्लाई दिया गया है, जो प्लस फोर्टीन माइनस फोर्टीन, वो प्लस फोर्टीन आता है इस वाला पॉइंट पे, इस वाला पॉइंट पे आता है प्लस फोर्टीन। देखिए हमारा थर्टीन पॉइंट सेवन वोल्ट आ रहा है, वो वाला वोल्टेज सही है। उसके बाद आता है ये वाला डायोड पे हमारा माइनस फोर्टीन, वो भी वोल्टेज को चेक कर लेंगे।
देखिए दोस्तों हमारा माइनस फोर्टीन भी आ रहा है। मतलब दोस्तों हमारा जो E S T section voltage जो देना चाहिए था वो वाला वोल्टेज हमारा आ रहा है। उसके बाद देखते हैं क्या हमारा जो वर्टिकल आईसी होता है, वर्टिकल आईसी को दो फ्लिप दिया जाता है जो हमारा वर्टिकल को अप साइड डाउन साइड को काम करने के लिए। वो वाला पॉइंट को ढूंढेंगे, ढूंढेंगे, ढूँढने के बाद हम लोग सिस्टम को चेक करेंगे वो कहाँ पे लगाया हुआ है। वो वाला प्रॉब्लम को चेक करने के लिए ये वाला दोनों पॉइंट हमारा जो होता है ये हमारा वर्टिकल सेक्शन के लिए दिया गया है। ये वर्टिकल सेक्शन को चेक करेंगे तो इस पे हमारा वोल्टेज जो आना चाहिए वो वोल्टेज को चेक कर लेंगे। यहाँ पे हमारा वोल्टेज आना चाहिए माइन, देखिए हमारा 2.4 वोल्ट आ रहा है और हमारा इस पे आना चाहिए point six, two point four आ रहा है, इस पे भी हमारा 2.4 आ रहा है। दोनों का वोल्टेज सेम है, लेकिन दोस्तों हमारा ये 2.4 तो हमारा जो दोनों फ्लिप देता है मेन आईसी से वर्टिकल सेक्शन का, वो वर्टिकल सेक्शन का फ्लिप हमारा आईसी से निकल रहा है, लेकिन हमारा ये वर्टिकल आईसी जो मेन आईसी से फ्लिप आके हमारा वर्टिकल आईसी काम करना चाहिए वो वाला वर्टिकल आईसी काम नहीं कर रहा है। उसके लिए हमारा जो इंटरनली पार्ट होता है, जो ये वाला जेनर डायोड होता है, हमारा ये वाला कैपेसिटर होता है, उसको पहले चेक कर लेंगे। उसके बाद देखेंगे हमारा सिस्टम पे ये वाला वर्टिकल आईसी भी ख़राब हो सकता है। उसका जो इंटरनली पॉइंट होता है वो उसको ख़राब हो गया है तो हमारा अप साइड तो पिक्चर को आ रहा है लेकिन डाउन साइड का पिक्चर नहीं है। इसीलिए क्या करेंगे, ये वाला वर्टिकल आईसी को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद नया वाला एक वर्टिकल आईसी लगाएंगे। वर्टिकल आईसी लगाने के बाद चेक करेंगे हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। ठीक है दोस्तों, मैं क्या करता हूँ ये वाला वर्टिकल आईसी को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद हम लोग ये वाला वर्टिकल आईसी को फिर से लगाएंगे। ठीक है, मैं वर्टिकल आईसी को ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों हमारा जो मेन आईसी से जो फ्लिप आता है, ये जो बी ए बी एल और हमारा बी ए जो होता है पॉइंट होता है, ये वाला पॉइंट हमारा जाता है दो जो पी एफ होता है और पी एफ फिल्टरिंग करके हमारा रेजिस्टेंस भाया जंपिंग भाया होके जाता है। उस पे जो वोल्टेज आता है वो तो मैं पहले भी देखा चुका हूँ, जो 2.5 करके आ रहा था वो वाला वोल्टेज फिर से चेक कर बताता हूँ। एक चीज़ दिखाऊंगा, देखिए इस वाला जो पॉइंट है, इस वाला पॉइंट पे हमारा 2.4 आ रहा है, उसके नीचे वाला जो पॉइंट है वो नीचे वाला पॉइंट पे भी हमारा 2.4 आ रहा है, 2.3 आ रहा है। लेकिन दोस्तों एक चीज़ गौर कीजिए, ये वाला पॉइंट पे जो हमारा जंपिंग करके एक रेजिस्टेंस लगाया हुआ है, ये वाला देखिए हमारा एक रेजिस्टेंस लगाया है ग्राउंड के साथ, और ये वाला हमारे फिल्टरिंग करने के लिए दे, दे रहा है। उस पर देखिए हमारा कितना वोल्टेज आ रहा है। जो हमारा 2.5 था, 2.4 था, ये वाला पॉइंट पे देखिए 2.4 है। और उसके बाद जो मैं फिल्टरिंग करने के बाद इस वाला पॉइंट पे दिखता हूँ तो हमारा आ रहा है पॉइंट एट वोल्ट। और जो दूसरा वाला जो पॉइंट है, ये वाला दूसरा वाला पॉइंट इस पे आया है, ये काउंट करके रजिस्टेंस दिया गया है। और उसके बाद इस पे वाला जो पॉइंट है इस पे वोल्ट दिखा रहा है 2.3। ये दोनों वोल्टेज हमारा ज़्यादा डिफरेंस वोल्टेज आ रहा है, इसीलिए एक हमारा सही है एक हमारा गलत है। जो वाला पॉइंट ख़राब है इसीलिए हमारा नीचे वाला जो पिक्चर होता है वो वाला पिक्चर ख़राब हो चुका है। एक तो हमारा मेन आईसी से भी हो सकता है, जो मेन आईसी से नहीं होगा दोस्तों, ये वाला इस बार जंपिंग को ओपन करने के बाद चेक करेंगे तो हमारा सही फ्लिप आ रहा है, वोल्टेज आ रहा है। और हमारा जो मेन आईसी VERTICAL IC है, वो VERTICAL IC पे जो हमारा इंटरनली जो तो पॉइंट होता है लेफ्ट राइट अप डाउन का, वो वाला अप डाउन का एक हमारा ख़राब है, इसीलिए एक का वोल्टेज सही है एक वोल्टेज गलत है। इसके लिए क्या करेंगे, पहले VERTICAL IC को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद चेक करेंगे हमारा वोल्टेज सही आ रहा कि नहीं। दो जो दोनों वोल्टेज हमारा सेम तरीके से आएगा तो हमारा सिस्टम ओके हो जाएगा, नहीं तो हमारा और कुछ प्रॉब्लम है। और उसके बाद नया वाला एक VERTICAL IC लगाएंगे तो हमारा सिस्टम चालू होना चाहिए। इसलिए क्या करेंगे, पहले VERTICAL IC को ओपन करेंगे, उसके बाद ये वाला वोल्टेज को चेक कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों मैंने ये वाला जो VERTICAL IC था, VERTICAL IC को मैंने ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद देखते हैं क्या, मैं टीवी को पावर देने के बाद, पावर देने के बाद देखता हूँ इस वाला जो पॉइंट है, इस वाला पॉइंट पे भी हमारा सेम वोल्टेज आना चाहिए और दूसरा वाला पिन पे भी हमारा सेम वोल्टेज आना चाहिए। उसके लिए क्या करना है, वोल्टेज को चेक कर लेंगे। VERTICAL IC को तो मैंने ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद दिखता हूँ इस वाला जो पॉइंट है, ये वाला देखिए हमारा इन्वर्टिंग सिस्टम पे हमारा पॉइंट सेवन एट वोल्ट आ रहा है और नॉन इन्वर्टिंग सिस्टम पे भी हमारा पॉइंट एट वोल्ट आ रहा है। मतलब ये वाला VERTICAL IC जो है, VERTICAL IC जो था वो वाला VERTICAL IC हमारा ख़राब हो चुका था, इसलिए इस वाला वोल्टेज को चपा बैठा के रह, रह, रह गया था, वोल्टेज बैठ गया था। इसीलिए क्या करेंगे, नया वाला एक VERTICAL IC लगाएंगे। VERTICAL IC लगाने के बाद वोल्टेज चेक करेंगे, उसके बाद देखेंगे हमारे पिक्चर कैसे आ रहा है। एक नया वाला VERTICAL IC लगा लेता हूँ। दोस्तों मैंने टीवी का जो VERTICAL IC था, VERTICAL IC को अच्छी तरह से कनेक्ट कर दिया हूँ। कनेक्ट कर देने के बाद मैं टीवी को पावर दूंगा। पावर देने के बाद कैसे पिक्चर आ रहा है वो देखूंगा। ठीक है दोस्तों, मैं टीवी को पावर देने के बाद हमारा टीवी चालू हो चुका है और हमारा टीवी का जो प्रॉब्लम था वो भी सॉल्व हो चुका है, उसको पिक्चर दिखाऊंगा। तो तब तक हमारा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और इसका जो वोल्टेज का प्रॉब्लम था वो भी दिखा देता हूँ। देखिए ये वाला वोल्टेज आ चुका है वन वोल्ट, जो पॉइंट एट वोल्ट आ रहा था, और दूसरा वाला जो वोल्टेज था वो भी देखिए पॉइंट एट वोल्ट, मतलब ये वाला सेम करीब करीब वोल्टेज है। इसीलिए हमारा सिस्टम का जो पिक्चर था वो पिक्चर ओके हो गया है। और मैं आगे से वीडियो पिक्चर दिखा देता हूँ कैसे पिक्चर आ रहा है।
दोस्तों मैंने टीवी को आगे से घुमा चुका हूँ। घुमाने के बाद मैं टीवी को पावर दे देता हूँ। पावर देने के बाद पावर इंडिकेटर जल जाता है और जलने के बाद दोस्तों देखिए जैसा हमारा प्रॉब्लम था, हमारा आधा पिक्चर था, आधा पिक्चर नहीं था, वो वाला प्रॉब्लम देखिए हमारा सॉल्व हो चुका है। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था वो वर्टिकल सेक्शन का प्रॉब्लम था। वर्टिकल सेक्शन का जो हमारा आईसी था, वर्टिकल आईसी, वो वाला वर्टिकल आईसी हमारा सिस्टम पे ख़राब हो चुका था, इसीलिए हमारा इस वाला प्रॉब्लम आ रहा था। मैं क्या किया, वर्टिकल आईसी को चेंज कर देने के बाद हमारा टीवी पे पूरी तरह से पिक्चर आ चुका है। मैं क्या करूँगा, ये भी कर देता हूँ टीवी को। देखिए हमारा पूरी तरह से पिक्चर ओके है। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम आज का सॉल्व हो चुका है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन का ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।